कि अब लोगों को यह जो है नेकेट सिलार्गनेल है सिल्क अंदर पाया जाता है और जहां पाया जाता है आपने पड़ा है इससे प्रोटीन फेक्ट्री आप चल कहते हैं आप सारी लोग अच्छी से जानते हैं जैसे आप अपर घर में खाना कोन बनाता है मुम्मी बनाती है मनाती है खाना मम्मी यम्मी यम्मी खाना बनाती है ऐसे ही शेल में राइबोसूम कोन बनाता है प्रोटीन कोन बनाता है यह सेलार्गनेल है राइबोसूम तो अगर आप आईए दिस्कवरी देखी जाए इससे सुरू किया सीधे लिखते हैं यह देख बेटा डिस्कवर्ड वाई वग्यानिक का नाम लिखिये जैसा कि इन सी आटी ने दिया हुआ है सांटिश का नाम जार्ज पैलाडे है जार्ज पैलाडे है इन्होंने इससे खोजा था इन किसी एर में 1953 भारत देश को आजाद होने के बाद मतलब स it is called as इसे कहते हैं Hence it is called as पैलाडे पारडीकल्स इसे हम लोग पैलाडे पार्डिकल्स कहते हैं यह दिखे हैंंस का्ल्डे पैलाडे पार्डिकल्स तो राष्चों की जो खोज है इसे जार्ज पैलाडे ने किया आप ये समझेए discovered by George Pallade 1953 hence it is called as Pallade Particles 1903 में George Pallade ने इसकी discovery की इसलिए इसको हम लोग Pallade Particles कहते हैं अगर आपको इसको दूसरा comment लिखना है तो तुरूंट आफ लिखें कि सर देखिए इसके बारे मिए सबसे important बात है कि ये naked salargnail है naked salargnail मतलब ये हुआ एक ऐसा salargnail है जिसके उपर कोई membrane नहीं है जिसके आपके पढ़ा है कि सेल में तीन तरह की salargnail है ऐसे salargnail है जिनके उपर two membrane है double membrane bound है mitochondria chloroplast single membrane bound है और ये ऐसा salargnail है जिसके उपर कोई membrane नहीं है जिनके उपर कोई membrane नहीं है उन्हें naked salargnail कहते है या उन्हें false cell arganeal कहते हैं अगर आपसे कोई पूछे false cell arganeal किसे कहते हैं तो आप बताना है सर यह वो arganeal है जिनके उपर कोई membrane नहीं अगर आपको मैं ऐसे point याद कराऊं कि कौन कौन से cell arganeal है जो naked है यह point वाली बात है तो अगर हम लोग naked cell arganeal देखें यह देखें naked cell arganeal देखें आपको यहाँ यह बात notice करनी है कि cell के अंदर कौन कौन से naked cell arganeal है नाम लिख दीजिए सबसे पहले है ribosome यह naked cell arganeal है दूसरा नाम लिख दीजिए centriol है जो centriol होता है animal cell में जिससे division होता है वो है ribosome है centriol है और nucleus के अंदर पड़ा हुआ nucleolus है यह तीन ऐसे cell arganeal है यह तीन ऐसे cell arganeal है जो naked cell arganeal है जिनके ओपर कोई membrane नहीं पाई जाती है तो आप देखें naked cell arganeal कहते हैं false cell arganeal कहते हैं अगर आपको यह बात clear करनी है तो ऐसे cell arganeal जिनके ओपर कोई membrane नहीं है हम उन्हें कहते हैं कि यह देखिए लिखिए present present in both prokaryatic and eukaryatic cell प्रेजेंट इन बोथ, प्रोकरियाटिक एंड यूकरियाटिक सेल, यह जो सेलार्टनेल हैं, यह दोनों सेल में पाय जाते हैं, मतलब जो प्रोकरियाटिक सेल है, जो यूकरियाटिक सेल है, वो दोनों में पाय जाएगा, जिनके ओपर कोई मेंबरेन नहीं है, वो दोनों सेल इसमालेस्ट सिलार्गनेल है And highest in number And highest in number Cell के अंदर इसकी संख्या जाता है आपको धना रखना है इस सेल औरNeil की साइच छोटी है मतलब छोटी साइच का है लेकिन सेल में इसकी संख्या सबसे जाता है तो आपको ये बाद भी रखनी है दिमाग में अपने ताकि आपसे कोई गलती नहों और भी देख लिएजे जो protein synthesizing cells है जो protein बनानी वाली cells है protein synthesizing cells है protein synthesizing cells है उनमें ribosomes evidently पkay जाते है जिन cells पे protein पाई जाती है जो cells ज़्यादः ज़्यादः प्रोटीन की product बनाती है उसमें ribosomes evidently पाई जाते है इसका आपको ध्याँ रखना है important है protein synthesizing cells में ribosome की संख्या जादा होगी common cells की बात है जब ribosome की संख्या जादा होगी तो अभी तो protein जादा बनेगी यह तो सिंधासी बात है अब आप एक बात देखिए मैंने कहा कि प्रोकरियाटी के और यह करियाटी cell दोनों भी पाई जाती है अगर आप से कोई पूछे किस cell में ribosome नहीं पाई जाते हैं तो आप यहां रखना है कि mature RBC mature RBC of human mature RBC of human do not have any ribosome do not have any ribosome do not have any ribosome मैंने 32 बार बताया है 40 बार बताऊंगा 100 बार बताऊंगा तब तक पताऊंगा चब तक कि आपके वकाहन से पना जाए जो ribosome है वो छोड़िये सारे बात दोनी आप ध्यान सुनिए जब mature RBC बनती रहती human RBC बनती रहती है मनुस्वें हमारे blood bone मेरों में बनती रहती तो RBC के अंदर nucleus होता है सारे silagnes होते है वो aerobic respiration करती है लेकिन development stages में जब उसका development होता रहता है माल लिजए इस बात को ऐसे सीख लेकर तो अच्छा हो जाएगा ये माल लिजए RBC है developing RBC है तो जब ये developing RBC है तो इसमें सारे silagnes पाय जाते है developing RBC है तो इसमें सारे silagnes पाय जाते है ये इसका cytoplasm में है ये aerobic respiration कर रहा है सब कुछ सही चल रहा है अब हो क्या रहा है कि इसके developmental stage में एक stage आती है जिस stage को लोग reticulocyte stage कहते है ये RBC के development के दवराने के stage आती है और इस stage के बाद इस RBC में कोई भी silagnes नहीं रहे जाते है इसमें केवल और केवल हीमोगलोविन पायक हो जाता है ये RBC है mature RBC ये mature RBC है इसके अंदर कोई भी silagnes नहीं है और ये RBC अगले 120 दिन तक human के अंदर जिन्दा रहेगी इसका मनद इसका मनद भी silagnes नहीं पाय जाते है इसका दाग धार रखना है इसके किसी भी protein की भार्मिशन नहीं होगा कोई protein synthesis नहीं होगी कोई भी बात नहीं होगी तो मैंने आपको क्या पढ़ाया सबसे पहले डिसकबरी पढ़ाई इसे अगर आपको यह तो पहले सबसे बात जो आपने पढ़ा हुआ है अरड़ी यह बात जरूर लिए दीजिए इससे protein factory आफसल कहते है protein factory आफसल कहते है यह भी लिग दीजिए क्योंकि आप आरड़ी यह बात पैदा होने के बात ही आपके आसपास के लोग आपको पढ़ाते है जाय यानवर भैस सब पढ़ाते है तब आप राइवो सूम लिखते हैं तो राइवो सूम आप दो लिखते हैं एक लिखते है 70S और एक लिखते है 80S बोलिए हाँ अगर हम इसकी unit की बात कर लें या major की बात कर लें तो इसमें आखिर yes क्या है अगर हम yes को देखे तो इसमें जो यह yes है यह sedimentation coefficient है इसे कहते है sedimentation coefficient कहते है पहले ही बात समझेए यह इसी को एक scientist है चिनका नाम है सेवडबर्ग बाग्यानी का नाम देख ले सेवडबर्ग नाम है यह जो yes है यह यंसी आटी कहती है it indirectly measures it indirectly measures क्या क्या size and density of ribosome यह ribosome की size and density के बारे में explain करता है इसका मतलब यह हुआ कि जो ribosome से उनमें किसकी size बड़ी है उसमें 18S बड़ा है 17S छोटा है तो आपको ध्यान रखना है कि yes का मतलब क्या हुआ yes का मतलब हुआ sedimentation coefficient यह september coefficient जो ribosome के indirectly ध्यान रखना है directly नहीं रिखाया indirectly रिखाया है दो चीजों के बारे में explain करता है size के बारे में density के बारे में explain करता है ध्यान रखना है इस चीज़ का yes का मतलब हुआ sedimentation coefficient जो ribosome के size और density को indirect लिक्स्प्लेन करता है इसका ध्यान रखना है आई यह ribosome के origin के बारे में देखते हैं एक ribosome के origin कहां होती है अब यह आपने देखा मैंने आपको बताया कि दो तरह के ribosome है एक ribosome है जिने 70S ribosome कहते हैं यह देखिए और दूसरा ribosome है जिसे 80S ribosome कहते हैं 70S ribosome और 80S ribosome है अगर आप इनकी origin की बात करें अगर आप इनकी origin की बात करें तो इसकी origin है from cytoplasma of cell मतलब जहां पर भी रहेगा इसका formation से होती है निकलियोलस आफ सेल मतलब आपको मैं बता हूँ निकलियोलस आफ सेल इसी निकलियोलस को हम लोग निकलियोलस को हम लोग ribosome की factory कहते हैं यह देखिए ribosome को तो protein की factory कहते हैं लेकिन निकलियोलस को ribosome की factory कहते हैं आपको यह बात इमार में सिट करने नहीं है कि 70S ribosome जो होता है साइटोपलाजम से उसकी ओरजिन होती है 80S ribosome की ओरजिन निकलोलस आफसल से होती है निकलोलस कहां पर है निकलोस के अंदर है वहां से इसका फार्मिशन होता है तो यह इसकी ओरजिन है अगर हम इसके टाइप की बात करें तो टाइप इसके जनरली दो है अगर आप इसकी टाइप बात करते है तो एक ribosome है जिसे हम लोग 70S ribosome कहते है यह पहला इसका टाइप है अब इस 70S ribosome यह पहला टाइप है अगर आप 70S ribosome के location देख लें कि सेल के अंदर कहां पर पड़ा है तो आप अच्छा इस 70S ribosome को हम लोग prokaryotic ribosome भी कहते हैं पहली बात तो आप यह जान ले prokaryotic ribosome कहते हैं इसी 70S ribosome को हम लोग prokaryotic ribosome कहते हैं इसी का एक नाम और है mito ribosome है मालो कोई आपसे पूचता है किसका नाम क्या है mito ribosome है यह देखिए पर यह आप इसके नाम देख लीज़े by the way अगर कोई पूचता है तो इसे हम लोग mito ribosome कहते हैं अब यह 70S ribosome है कहां पर अगर आपको यह बात बनानी है तो आप इसे एक cell बना दीजे ऐसे cell बनाईए यहाँ पर लिखिए एक सर यह जो cell है इस cell का नाम prokaryotic cell है prokaryotic cell मतलब यह हुआ कि इस cell में nucleus नहीं है आप यहाँ पर एक ऐसी nucleus बनाईए इस nucleus का नाम लिखिए कि इसे incipient nucleus कहते है कौन सा nucleus कहते है आप बोलिए कि इसे incipient nucleus कहते है लिख दिया आपने इसके अंदर यह DNA पढ़ा हुआ है यह देखिए यह सके अंदर DNA पढ़ा हुआ है और यह देखिए इसमें यह पढ़ा हुआ हुआ है plasmid यह पढ़ा हुआ प्लाजमा अब यह सेल की स्ट्रक्चर पढ़ा रहा हूँ अब यह बने राइबोसों नहीं पढ़ा है आपको अब मैं क्या करता हूँ कि इस पिंक चाक से राइबोसों की लोकेशन दिखाता हूँ अगर आप इस पाहर वाली मिम्बरेन को प्लाजमा मिम्बरेन माझ रहे हैं तब इस प्लाजमा मिम्बरेन से अठैच है हमारा 70S राइबोसों आप इसको दिखा दीजीए यह सर देखिए पहली प्लोकेरियाटिक सेल में राइबोसों की ओरिजिन यह लोकेशन यह है कि ये जो है प्लाजम ब्रेंज से अटेच है और दूसरा ये राइबोसूम इस साइटो प्लाजमें से फ्री टहल रहा है अगर आप इन दोनों राइबोसूम को लिखें ऐसे हेडिंग लिख लीजे लिखें, 70S राइबोसूम है तो अगर मैं आपसे कहूँ कि ये राइबोसूम जो ये 70S राइबोसूम है ये प्रोकरियाटिक सेल में पाय जाता है तो आप कहें कि अच्छा सर प्रोकरियाटिक सेल में पाय जाता है हम कहां भाई प्रोकरियाटिक सेल में कहां कहां पाय जाता है लिखना है तो आप लिखेंगे सर attached with plasma membrane attached with plasma membrane ये दो जगा पाजा रहा है किस cell में आप ध्यां रखें ये prokaryotic cell में इसकी दो location है इसलिए साथ इसको prokaryotic ribosome केते हैं अब ये prokaryotic cell की location होगे अगर आप ribosome की location eukaryotic cell में देखना चाहते हैं मालीजी आप चाहते हैं कि नहीं सर मुझे eukaryotic ribosome को भी देखना है तो आप ऐसे eukaryotic ribosome लिखेंगे ऐसे कि सर ये eukaryotic ribosome पहले आप लिखी जए अगर eukaryotic ribosome को मैं बताऊं चाहे आप इसे eukaryotic ribosome कहते हैं या चाहे इसे आप cytoryosome कहते हैं इसले कहते हैं कि ये साइटो प्लाज में पाए जाता है ये कौन सर ये पहले इसका नाम लिखेंगे एक सरी है 80 सर ये इस पाने बता दिया sedimentation coefficient होता है सिंतों साथ जैसे आप किसी को एक सुन्दर सी निगाह से देखते हैं गाय के चोटे से बच्छडे को आप प्यार की निगाह से देखते हैं मुहबबत की निगाह से देखते हैं उसी मुहबबत की निगाह से इस सेल को देखिए मजा आएगा आपको अगर आपको इस सेल को देखना है आप पले सेल का नाम लिखिए लिखिए यह eukaryotic cell है यगर यह eukaryotic cell है यह देखिए तो आप फटा-फट काम करना सुरू करिए सबसे पहले इसमें तो नुकलियस बना देजिए बनाईए नुकलियस बनाना तो पड़ेगा ही नुकलियस बिना बना एक अल्यान नहीं है मेरे दोंस्त नुकलियस से फिर आप एक काम करिए ऐसे बनाईए ऐसे और आप इसका नाम लिखना सुरू करिए कि अरे सर आप तो इंटोपलाज में रेटिकुलम बनाने का सोच रहे हैं जी हाँ बिलकुल सोच रहे हैं अब आपने क्या किया यह भी बना रहे हैं जवाब यहाँ बस थोड़ा सा बनाईए आप इसमें और भी सारे काम लोगों करना है सेल तो छोटी सी बिचारी है यह देखिए आप यहाँ पर ऐसे माइटोकांडिया बनातीचे लिख दीज़े कि सर यह माइटोकांडिया है पूरी बात लिखनी है बिना संकोच के information आपने पढ़ा है कि खराब information या incomplete information बड़ी खतरनाक होती है आप इसका पूरा धिहां रखना है एक जब आपने माइटोकांडिया बना दिया तो आप इसके सगी भाई को बनाना मत भूलिए क्योंकि अगर आपने यह भूल दिया तो जग सूना सूना हो जाएगा आप यहां पर लिखिए एक सर यह chloroplast है यह देखिए वो माइटोकांडिया है और यह क्या है chloroplast है यह दो सिलागनेल्स हो गए अब आप पनाना स्टू कर यह ribosome अब अगर आप धिनान से देखिए तो यहां पर 70S ribosome पिंक चाक से लिखा है तो सबसे पहले में आपको यह क्लियर कर दूँ कि यह जो 70S ribosome है यह माइटोकांडिया क्लोरोप्लास के अंदर भी पाया जाता है 70S ribosome माइटोकांडिया क्लोरोप्लास के अंदर भी पाया जाता है कहां पर पाय जाता है ये पाय जाता है माइटो कॉंडिया के अंदर पहला माइटो कॉंडिया के अंदर पाय जाता है और दूसरा क्लोरोप्लास्ट के अंदर पाय जाता है क्लोरोप्लास्ट के अंदर पाय जाता है आपको ध्यां रखना है कि ये 70S ribosome दो तरह की सेल्स पर पा जाता है प्रोकरियाटिक सेल के साइटो प्लाज में फ्रीली पड़ा हुआ है और उसके प्लाज में इसे अटेज है जबकि ये करियाटिक सेल के माइटो कांटिया क्लोरो प्लाज में पा जाता है इसलिए इस 70S ribosome को आरगनेल बिदीन आरगनेल कहते है आपको ये बात आज सीख लेनी है आर्गनेल बिदिन आरगनेल कहते है मैं आपको जो कहना चाहता हूँ आप पहले इस बात को समझ ले सीख ले बिना सीखे कर लाट नहीं आपका आप क्लास 11 में हैं, बिना सीखे कर लाण नहीं, मैं यह कहना चाहता हूँ, कि आप उस सल को ध्यांस देखिए, उस सल में, यह माइटो कांडिया क्लोनोप्लास तो सिलार्ग निल्स हैं, और इन सिलार्ग निल्स के अंदर भी 70S ribosome है, तो पहली बात नहीं हो गए, जो 70S ribosome ह यह काम आना है, और दूसरी खास बात ही हो गए, यह कारियाटिक सिल्के, माइटो कांडिया और क्लोनोप्लास तो सिलार्ग निल्स है, फिर समय क्या कर रहा हूं, ध्यान सुनिये, मेरी निगाह को, और मेरी आत्मा से जो आवाज आपके पास पहुच रहीं, ध्यान सुनिये आत्मा लगाई, इसमें मन लगाने जिनुत नहीं है, तो आप ध्यान से देख रहे हैं, कि माइटो कांडिया क्लोरप्लास अल्रेडी से लार्ग निल है, और उसके अंदर भी जो है राइबसूम पाय जा रहा है, कौन सा पाय जा रहा है, तो छो एक्तियस वाला, 70S राइब राइबसूम पाय जा रहा है, माइटो कांडिया क्लोरप्लास के अंदर पाय जा रहा है, आर्ग नेल के अंदर आर्ग नेल है, इसलिए देखिए मैंने लिखा है कि 70S राइबसूम को आर्ग नेल बिदिन अर्ग नेल के पे, ध्यां रखना इसका, अब आईए, हम लोग करुलियूलास है, यह देखिए, यह निंकलियूलास है, अगर आपको इसमें जो है, ribosomm का फार्मिशन दिखाना है, तो आप 80S ribosome को इसमें से बनाए, युकरिया डिक्सल में, यह देखिए अकर मैंने 80S ribosome यहां पर बनाया, हमने 80S ribosome यहां पर बनाया, इस जगा पर, यह देखिए, ऐसे बनाया, यहाँ पर हमने राइबोसोम एटियस बनाया, ऐसे जगों पर बनाया, और कुछ राइबोसोम हमने साइटोपलाज में डाल दिये, तो यह जितने भी लोकेशन से हैं, यह सारे के सारे राइबोसोम, एटियस राइबोसोम है, इसे लिए एटियस र Attached with लिखिए पुरी बात आउटर Attached with outer nuclear membrane Outer nuclear membrane से यह attached है पहली बात हो गए दूसा लिखिए Attached with rough endoplasmic reticulum Attached with rough endoplasmic reticulum यह rough endoplasmic reticulum है यह इसकी है यह इसकी है बाई कौनसी प्रोटीन है पूरा नाम लिखिए इस प्रोटीन का नाम राइगो फोरिन है मतलब एक राइगो फोरिन प्रोटीन है जो इसको rough endoplasmic reticulum से जो ड्राइगो लोकेशन हो गई outer nuclear membrane में पढ़ा है rough endoplasmic reticulum में पढ़ा हुआ है और तीसरा है जो free in cytoplasma है मतलब मैं आपको यह सिखाना चाहता हूँ कि यह जो राइगो सोम है 80S वाला राइगो सोम यह तेन जगाँ पर पढ़ा हुआ है कहां कहां पर पढ़ा हुआ है अगर मैं आपको यह तोड़ी सी आप आप सीखने का प्रयास करें कि जो 80S यह दो में टूटता है 40S प्लस 60S यह इसमाल साभी उनिट है यह लार्ज साभी उनिट है डिटेल अभी पढ़ाता हूँ है आपको तो यह जो आप rough endoplasmic reticulum के surface पे देख रहे हैं जनली 60S यहां जुड़ा रहता है तो 50S वाला क्या करता रहता है 40S वाला अलग तहलता रहता है तो वह किस ताइम जुड़ता है जिस समय यहां से यहां DNA सारनी बन के आएगा टांस्क्रिप्शन होगा उस समय राइगोसों की दोनों यूनिट जूड़ जूड़ जाएंगी मेगनिशयमायन के कंसंट्रेशन बढ़नी पर तो जनली अगर आपसे पूछे कि सेल में प्रोटीन सिंथिस नहीं हो रही है राफ इंटप्लाज में विच राइगोसों जनली विच राइगोसों इच अटेज्ड विद जनली विच राइगोसों इच अटेज्ड विद ऐसे लिख लेजे अटेज्ड विद राफ इंडप्लाजबी रेटिकुला आपको आपसन क्या देगा अगर आपसन को आपसन देगा 40S चुड़ी है 60S चुड़ी है 30S चुड़ी है 70S चुड़ी है आप टिक कहां करेंगे काट के करेंगे 60S चुड़ी है तो 40S कब जुड़ेगी जब cell के अंदर प्रोटीन बननी होगी तब 40S चाकेस पर जुड़ जाएगी राइबसोम की पूरी यूनिट कम्प्लीट हो जाएगी तो ये है प्रोकरियाटिक सेल का राइबसोम जिसे हम लोग 70S राइबसोम कहते हैं वो यूकरियाटिक सेल का राइबसोम है जिसे 80S कहते हैं ध्यान रखना है कि 70S राइबसोम प्रोकरियाटिक्सल के साइट उपलाजर पाया जाता है और युकरियाटिक्सल के माइटकंधिया क्लोरोपलाश के अंदर पाया जाता है हाँ तो अब आप देखे इसका structure देखे राइबसूम का राइबसूम के structure अगर आप देखें do किसी विराइबसों में, अगर कोई विराइबसों में, तो उसमें दो सब्यूनिट होती है। सिंपल सी बात है कि किसी विराइबसों में दो सब्यूनिट होती है। क्योई विराइबसों है। एक उसकी जो सब्यूनिट होती है, उसको लार्ज सब्यूनिट कहते है। पहली बात तो आप यह समझें, common sense की बात है, जो unit बड़ी होते होगे, इसको large sub unit कहते होगे, common sense की बात है, और जो बड़ी बात ही हो, छोटी बड़ी होती होगे, इसको क्या कहेंगे, बहुत कामन छोटा भाई है, इसमाल sub unit है, मतलब कोई भी राइगोसोम में दो sub unit है, आपक कि अगर आप यह देखे कि यह राइगोसोम है, जैसे मालीज आपने कहा है, सर 70 राइगोसोम है, तो अगर 70 है, इसकी जो large sub unit है, वो 50S है, और जो छोटी sub unit है, वो 30S है, ऐसे 80S चाईब राइगोसोम जो होता है, उसकी जो बड़ी sub unit है, उसे 60S कहते है, छोटी वाली sub unit है, उसे 40S कहते है, अगर आप इसी का फीगर आप फीगर दिखाना चाहते है, तो इसे लिखा दीजिए, कि यहां लिख दीजिए एक सर यह large sub unit है, हमने यह भी लिख दिया भाई, चलो भाई, तुम कहते हो तुमाल लिखी रहता हूँ, बच्चे हो तुम, यह रेखो, यह क्या है, इसमाल sub unit है, बोलो हाँ, बोलो क्या हाँ, इसमाल sub unit है, यह large sub unit है, अगर इसमाल sub unit किया तरफ आपने यहां 30S लिखा, यहां पर आपने 50S लिखा, तो आपने इसको घेर क्या क्या लिखा, 70S लिखा, अगर आपने यहां पर 40S लिखा, और यहां पर 60S लिखा, इधर घे तो इतना simple तो रोटी नहीं होती जो आप चबा चबा के खाते हैं तो यह देखो तो यह 30S 50S बिलाकर 7S बनाती है 40S 60S बिलाकर क्या बनाती है 8S का फार्मिशन करती है अगर आपको और भी सीखना है अगर आपको और भी सीखना है तो यह आप सीखिए कि जो human होता है यहाँ आप यहाँ देखिए अगर आप ऐसे देखिए कि small जो subunit होती है जो small subunit है फ़ले आप basic बात देख लेटेल बात पर सीखाऊंगा small subunit में तीन चीज़ होती है अगर आप small subunit बनाना चाते हैं तो यह small subunit है यह देखिए पर लब इसमाल subunit ऐसे दिखाई परती है जैसे आप सिर्पे टोपी लगागे मेरा नाम जोकर बेरा नाम जोकर ऐसे करते नहीं तो छोटी subunit है इसे है एसे क्लिफ्ट कहते है अगर आप इसके लाड़ subunit को बनाने का सोच रहे हैं वेसे तो आपको सोच नहीं पड़ेगा यह क्योंकि आप पायों में आगे हैं आप डाक्टर बना चाहते हैं तो अगर आप इसके लाड़ subunit को बना के सोच रहे हैं बाइद भी अगर आप सोच रहे हैं तो ऐसे बना दीजे यह यह ऐसे बना दीजे यहां पर लिखिए कि जो उभरा हुआ पार्ट है इस पार्ट को proto-verance कहते हैं लिख दीजे कि इस पार्ट का नाम क्या है proto-verance है यह जो इसका पार्ट है इसे हम लोग ridge कहते हैं R-I-D-G-E और यह जो नीचे का पार्ट है इसे stock कहते हैं मेरे प्यारे बच्चे तो अगर इससे प्यार की निया से देखों कि इस राइब उसुम को जैसे आप चोटे सगाय के बच्चे को देखते हैं, कुटे के पिल्ले को देखते हैं, चोटा सो जो बेवी होता है तो आप देखें, इसका ये उपरा हुआ अपाथा जिसे पाता है, तो अगर वा दो एफिट निया जाएगी का है तो तोटल हाइट की आप जाएगी नहीं चैहिए पांच फिट लेकिन पांच फिट पिट लेगी नहीं 50 आना चाहिए, mathematics के हिसाब से, 70 आता है, क्योंकि जो, इसका klepther इसके protoverence में घुज जाता है, मतलब से, अगर आप ऐसे देखें, यह इसका protoverence है, यह ऐसे, यह large subunit है, और इसकी small subunit में ऐसे आके देखिए, ऐसे यह घुज जाता है, इस तरह से एक complete ribosome बन जाता है, तो अ बन के 100 आना चाहिए, वो नहीं आता है, बलकि यह आजाता है, कितना? कितना आजाता है, यह यह आजाता है, यह यह एटी-इस आजाता है, आपको इसका ध्यान रखना ही, दोने unit के करना इससा होता है, एक पात मैं आपको बटा दू, इस से सल बात है, very important है, पहले में लिग स्राइबोसों में इसके यहां 55 स्राइबोसों पाय जाता है। कौन स्राइबोसों पाय जाता है। 55 स्राइबोसों पाय जाता है। यह ध्यां रखना है। और इस 55 स्राइबोसों की छोटी सब यूनिट है 25 यस और बड़ी सब यूनिट है 35 यस। इसका ख्याव रखना है आपक ध्यान रखिएगा मैं यहां से लिख देता हूँ अगर आपको दिल लग रहा है तो यह ध्यान से सुनिए चुपके से सुन किसकी चुपके से सुन किसकी धुन बायो की धुन यह है बायो जी चुपके से सुन बायो जी की धुन तो आप देखिए ये चुपके से सुनना है, कान में थीरे से घुश जाएगा आपके और आपके बात समझ में आ जाएगी कि हुमिन के माई टू कांडिया में 55 एस राइबोसों पूचे पाई जाते हैं जिसमें 25 एस और 35 एस की तो सफिर उठी होती है अगर हम इसके स्ट्रक्चर की बात करें, अल्टरा स्ट्रक्चर की बात करें अल्टरा स्ट्रक्चर आफ राइबोसों देखें अल्टरा स्ट्रक्चर आफ राइबोसों देखें आपको ये बास सिखना है Ultra Structure of Ribosome अगर आप देखें डिटेयल में Ribosome को देखना चाहते हैं अप अपका मन है Ribosome को देखने का तो आएगे देख लेते हैं कि Ultra Structure क्या है इसका वैठा कोई भी Ribosome कोई भी Ribosome हो चाहे वो 70S का हो चाहाँ वो 80S का हो तो राइगोसोम दो चीजों का बना है एक तो बना है आपको आर आरेने का अगर आपको इसका पूरा नाम नहीं आता है तो आप इसका पूरा नाम देख ले इसका पूरा नाम है राइगोसोम अलारेने वो RNA जो ribosome में पाए जाता है उसे ribosomolarene कहते है और दूसरी बाद जो ribosome में पाए जाती है एक खुब भी protein का बना है और वो जो protein है उसे हम लोग basic protein कहते है मतलब कोई भी ribosome आप बना रहे हैं तो ribosome किसी सोने चांदी का नहीं बना है दो चीजों का बना है किसका बना है RRNA का बना है और basic protein का बना है तो RRNA का कुरणाम ribosome लारने है basic protein आप जानी रहे हैं आईए शुरू करते हैं तो ये देखिए आप 70S ribosome यहाँ पर बनाईए 70S ribosome आपने लिख दिया पहला आप इसका structure देखना चाहेंगे अब आपको ये नहीं देखना है कि 70S ribosome में दस बार में लिखा है किसकी दो यूनिट है 30S और बड़ी यूनिट क्या है 50S आपने लिख दिया 30S और 50S आपने फट से लिखा तो जब आपने लिख दिया तो बना तो ना जा रही है ये देखो ऐसे बनाओ ये चोटी सब यूनिट है ये और बड़ा सब बनाओ इसमाल सब यूनिट है लिखिए ये कि सर ये है इसमाल सब यूनिट इसे क्या कहते है इसमाल सब यूनिट इसे क्या कहते है बेटा लार्ज सब यूनिट large sub unit कहते हैं इसका नाम क्या है 30S इसका नाम क्या है 50S अब आपको दो बातें लिखनी है कि इसमें कौन कौन सा ribosomalarni और कौन सा रिसी प्रूटीन है अगर आपको ये बात लिखनी है तो आप यहाँ लिखना सुरू करिए कि सर देखिए अगर ribosomalarni इसमें 16S ribosomalarni और इसमें अगर आप देखें तो ये देखें ये 5S ribosomalarni और फिर दूसरा ribosomalarni जिसे 23S ribosomalarni मैं आपको जो दिखाना चाहता हूँ आप समझे इस बात को कि इस ribosom में इस ये राइबोसom आपको देख रहा है इसमें राइबोसomalarni कोई-कोई सा है छोटी सब यूनिट में 16S ribosomalarni बड़ी सब यूनिट में 5S और 23S ribosomalarni बात आती है प्रोटीन की तो अगर आप इसमें प्रोटीन बात करते हैं तो इसमें 21 different basic protein है 21 different protein है ये देखें 21 different protein है इसका ध्याँ रखना है और इसमें जो प्रोटीन है वो 35 different protein है अगर इसकी संख्या घट बढ़ भी जाती है तो आपको तिकत नहीं होनी चाहिए ध्याँ रखना इसका तो आपको ये बात ध्याँ रखनी है कि ये जो 70S ribosom इसकी 2 sub unit है 30S और 50S 30S ribosome में 16S ribosome अलारने है ribosome अलारने 16S है और इस अलाराल sub unit में 523S है इसमें 21 different protein है और इसमें 35 different protein है ध्याँ रखनी है एक special बात है जो मैं आपको अगली क्लास पे सिखा रहा हूँ ध्यान दे इसका चलो भाई तो देखो 80S ribosome अगर हम दूसरा अला देखते है ये देखिए मैंने आ लिखा कि ये 80S ribosome है अगर आप 80S ribosome के बारे में देखें तो इस 80S ribosome में 2 sub unit है अगर आप 80S देखते हैं तो इसकी छोटी sub unit को 40S कहते है बड़ी sub unit को 60S कहते है अगर आप इसी बात को ऐसे बना दें लिख दें इसी पे ऐसे बड़ा सा बना दे कि भाई ये देखिर ये स्माल सफ यूजिट है इस ट्राइबसम की 80S वाले की स्माल सब यूजिट है इदा लिख दिजे सार ये 40S है यह इसकी लिखीए किक स 상태 양े लार्ज सबी इनिट है यहां लिखिए यहन कि लार्जत सव उड़िट है सब्ब सब्भानेऩ बड़ेगे इस dru0000 हो मा जाएक तो अधर आप इसे प्रोटीन देखना चाहते है तो इसमें देखिए यहां पर जो प्रोटीन है जो RRN वाली प्रोटीन है यह RRN वाली प्रोटीन है 18-S Remi-Sumal RNA याद करना पड़ेगा यहां पर जो प्रोटीन है 20-S Remi-Sumal RNA यह पहला हो गया दूसरा है 5.8-S Remi-Sumal RNA यह इसका दूसरा RNA है और तीसरा है 5S ribosome अलारे लिए अगर आपको यह याद करने में तक्लिक पुराइद किसे याद करेंगे यह पूरा जो राइबसोम आपने बनाया यह कौन सा बनाया आप एंक सारे ATS बनाये लिए तो ATS अगर आप बनाये लिए देखिए इसके लिए लास्ट में 8 है यहां भी 8 और यहां भी है 18, 28, 5.8 में समय लास्ट में क्या 8 जिन्दगी में आपको भी नहीं बोलेंगे दल्टी होई नहीं सकती है अगर इसमें आप बेसिक प्रोटीन की बात करें चाहें तो इसमें 34 डिफरेंट बेसिक प्रोटीन है 34 डिफरेंट बेसिक प्रोटीन है याद होगी याद होगी नहीं छोड़ दीजेगा परिशान मत होईएगा प्रुटीन की संख्या नहीं पूची जाती है और इसमेंन लिखे हैं कि इसमें 45 different basic protein है इसमें 45 different basic protein है 45 different basic protein है यह वाद आपको धिना रखना है यह अप थिहां से आफस्युनिए यहां मैं very importantly रहा हूँ साय गुवाइब बात जारूरी होगी तभी नलिक रहा हूँ एक term होता जिसे हम लोग राइबो जाइम कहते हैं पहले इस term का मतलब समझें राइबो जाइम क्या है अगर आप ध्यां से देखें तो राइबो माने राइबोसोंस और जाइम term लगता है इन जाइम के बाद में इन जाइम का function क्या है अगर RNA कैटलिस्ट जैसा काम करने लगता है तो उसे हम लोग राइबो जाइम कहते है यह एंजाइम क्योंकि कैटलिस्ट जैसा भी है करा लेकिन यह अगर एक्जामपल पूछे तो यह देखे 23S राइबो सुमल आइब अगर मैं पूछू किस सेल में तो आप कहेंगे सर यह बैक्टेरिया की केस में मतलब प्रोकरियाटिक सिल में इसे हम लोग राइबो जाइम कहते हैं अगर आप से कोई पूछे प्रोटीनियस है नान प्रोटीनियस है आप क्या सर मजा कर रहे हैं कि आप सुबा सुबा दो पहर साम जब भी है तो आप यह ब्रोटीनियस थोड़ी है तो आरने है ना यार तो आरने प्रोटीन थोड़ी है आपको यह बाद भहां रहनी है अब आईए यहाँ पर यहाँ पर देखी मैं यहाँ पर यह लिखता हूँ मइगनीशयम आन का अ कंसंचेशन 0.001 Mole Heart and Magnesium Éand is essential इसेंचियों Magnesium Éand is essential for Magnesium Éand is essential for binding of Magnesium Éand is essential for binding of both subunit of Chriosong both subunit of Chriosong both subunit of Chriosong मतलब राइवसों के दोनों यूरिट के जोडने के लिए हमें कौन साइन चाहिए हमें मैगनेशियम हैं चाहिए मैगनेशियम हैं चाहिए जैसे कि अगर आप देखें अगर आप यह बात देखें कि यह देखिए इसका नाम है 60S यह है 40S अगर आपको इन दोनों को जोड़ना है शेल के अंदर इन दोनों यूनिट को जोड़ना है तो शेल के अंदर मैगनीशिय मायन का कंसंचिशन से यह 0.001 मोलर सलूशन जब ऐसा होगा तो आपके शेल के अंदर 60-40 जोड़के 80S ribosome मिल जाएगा इसी तरह से अगर आप देखें दूसरी कंडिशन अगर यह 50S ribosome है और आपको इसको 30S ribosome से जोड़ना है तो आपको सेल के अंदर कंसंटेशन चाहिए कौनसा सेल के अंदर चाहिए मैगनीशिय मायन का कंसंटेशन 0.01 मोलर सलूशन और उस केस में ribosome आपको सेल के अंदर 70S दिखाई पड़ेगा कंसिप्ट यह है दोस्त कि अगर इतना कंसंटेशन रहता है तो सेल में ribosome दोनों जुड़ जाएंगे और अगर यह कंसंटेशन गिर जाता है पर इतना कंसंटेशन को दोनी दुड़ जाएंगे मतलब सेप्रेट हो जाएंगे सेप्रेट हो जाएंगे मैं यह सीखाना चाहता हूँ आपको इसी तरह से अगर आप देखें यह बात आप जहां रख लें कि रफ हिंड़ प्लाज में रेतिकुलम है रफ इंड़ प्लाज में रेतिकुलम है इसकी सर्फेस पे यह जो रायबो-सोंस पड़े वे हैं यह जो चिुपकर हएं रायबो-सोंसौंस हैं यह जो रायबो-सौंस हैं यह 60-S वाले हैं इस यहांपर कौन से प्रोटीन हैं इन प्रोटीन का नाम राइबो फूरिंग है तो जन्रल कंडिशन में जब प्रोटीन नहीं बन रही है तो इस सफ इंड़ प्लाजबी रेटिव कुलम की सर्फेस पे 60S राइबो सुन जुड़े हैं तो 40S को जुड़ेंगे जब सेल में मेगनेशियम आया इतना हो जाएगा य इनकेशन में में काशचन आयन का कंसेंटरेशन 10 कुलमण बढ़ जाता है 10 पाई जाता है एक मेंगेनिशम आयन का संटरेशन तो अगर दस कुनों के कंसंटेशन मेगनिशम आयन का बढ़ गया, तो यह 0.01 मूलर सलूशन हो गया, इस केस में आप देखें, यह जो 70S और 70S हैं, यह 100S राइबोसों का डाइमर बना देंगे, मतलब यह हुआ कि अगर कंसंटेशन इतना है, तो यह बनेगा, इससे घड़ कि दोनों खुल जाएंगे, लिकर अगर यह कंसंटेशन दस कुनों पर कैसल के अंदर, तो राइबोसों की 70S मिल के 100S का डाइमर बना लेंगे, ठीक इसी तरह से देख बेटा, यह 80S राइबोसों है, इससे देखिए बेटा, यह 80S राइबोसों है, और यह दोनों राइबोसो 120S का डाइमर बनेगा, तो अगर आप टोटल स्टेक्चर देखते हैं, तो सबसे पहले आपको याद करना है कि इसमें RRN पाए जाता है, बेसी क्रोटीन पाई जाती है, दो सब यूनिट हो जाती है, राइबोसों के डाइमर बना सेल मिल सुरू हो जाते हैं, और आपको मैं अगर आप देखें, जैसा आपने पहले पढ़ा हुआ है, ये राइबोसों को हम लोग प्रोटीन फेक्टरी आफ सेल कहा जाता है, ये है राइबोसों का फंक्शन, जिसमें लोग प्रोटीन फेक्टरी आफ सेल कहते हैं, ये है, सबसे सिंपल सी बात है, ये आप सब को आता दूसरा होता है कि राई वसुम वाइट लोग जेनिसिस करता है थोड़ा सा हम लोग सब्जेट के अंदर भुशेंगे तो पड़ा अच्छा लगेगा खूबसूरत बिस से है ये तो वाईट लोगजेनिसिस बाने होता है formation of yoke yoke क्या होता है? हम आपको सिखाते है yoke का formation करता है मतलब yoke चो होता है उसके formation में राइगोसुम इन बालब है अगर आप कभी अंडा ऐसे देखे ये देखे हिंदी में लेख दे रहा हूं कि ये बुर्गी का अंडा है इस अंडे के अंदर क्योंकि आपने पढ़ा है कि ये एक तरह की शिल है तो अगर आप इस अंडे के अंदर देखें किसी एक जगा पर आपको एक खास तरह के कलर का yoke बुल जाता है मैं आपको ये योग चो है ये खास तरह की प्रोटीन है अंडे को हो लोग इसलिए खाते है इसमें इसलिए प्रोटीन पाई जाती है जिससे अब्यक्ति स्वस्त रहता है लेकिन वो अलंड अंडा ही जो इंजिक्शन से आता है हमें अंडे वो खाने चाहिए जो मुर्गी जनरेट करते हैं जो मुर्गी से निचुली पैदा होते है वो अंडे फाइदे मन्द है अब आपको एक कांसिप्ट सीखना चाहिए मेरे हिसाब से आपको यह सीखना चाहिए कि सर पाली राइबसूम क्या है अगर आप यह सीख जाए कि पाली राइबसूम क्या है चाहे पाली राइबसूम कहें और चाहे इसे polysome कहें बात एक ही हुई polyribosome कह दें या polysome कह दें पूरी बात लिख दीजे क्योंकि जब आपने heating डाल दीए तो पूरी बात लिखनी चलीए polysome या polyribosome किसे कहते है polysome तो देखे when मैं पूर इसकी definition लिख देता हूँ when many ribosomes when many ribosomes when many ribosomes are attached with when many ribosomes are attached with पूरी बात कर लिखे attached with single thread of single thread of single thread of या मारने मैं आपको बता दूँ कि यह बहुत important है और दूसरी खास बात है इसकी जो जिकर है इस आपके medical kit ticket में ribosome लिखा गया है medical kit ने ribosome पीन जगा लिखा गया है तो अगर आप देखे polyribosome prokaryotic cell में देखे तो अगर आप polyribosome को prokaryotic cell में अगर आप ribosome को देखे यह prokaryotic cell है इसमें राइबोसोम कैसे कब दिखता है यह पाली सोम कब दिखता है तो मैं आपको बता दूँ प्रोकरियाटिक सेल में पाली राइबोसोम पर्मानेंट होता है पाली राइबोसोम पर्मानेंट होता है मतलब चाहे प्रोटीन मन रही हो और या न मन रही हो यह आपको हमेशा दिखाई पड़ेगा polyribosome permanent होता है permanent होता है अगर आप eukaryotic cell देख रहे हैं अगर आप eukaryotic cell देख रहे हैं eukaryotic cell eukaryotic cell में polyribosome जो polyribosome है polyribosome can be seen polyribosome can be seen during protein synthesis यह देखे यह आपको दिखाई पड़ेगा चिसमें protein की synthesis हो रही है तभी आपको दिखाई पड़ेगा पहले यह बात लोग लिख लें फिर explanation करते हैं अगर आप इन दोरों concept को समझना चाहते हैं तो आप एक ऐसे cell बना दीजे यह यहाँ फ़ले cell का नाम लिख लीजे कि सर यह prokaryotic cell है अगर आपने इसे prokaryotic cell लिखा आपने इसे prokaryotic cell लिखा तो यह देखिए इसका यह DNA है DNA है तो आपने एक concept यहाँ पर थोड़ा और सीखना पड़ेगा फ़ले आप इस बात को सीख लें कि यह जब आप सेख लेंगे तो आपको बात पूरी सरसमझ में आएगे कि जब DNA है तो DNA से अगर DNA बनता है तो इसे replication कहते है मतलब अगर इस तरह में DNA से DNA बनेगा तो इसे replication कहेंगे अगर इस DNA से RNA का formation होता है RNA का formation होता है तो इसे transcription कहते है तो इसे हम लोग transcription कहते हैं और इस RNA से जब protein का formation होता है protein का formation होता है तब हम इसे translation कहते हैं यह देखिए अब आप देखिए DNA से DNA मेंने का application, DNA से DNA मेंने का translation यह जो तीनों प्रक्रिया है DNA से DNA मनना यह BC की cytoplasm होगा क्योंकि नुकलेस तो है नहीं DNA से RNA मनने का यह भी cytoplasm होगा यह RNA जो होता है यह ऐसे आएगा cell में इस RNA कोलर्यटी 5 प्राइम को 3 प्राइम है इस ribosome में नीचे छोटी यूनिट पड़ी ribosome की ओपर बड़ी यूनिट, फिर छोटी यूनिट, फिर बड़ी यूनिट ऐसे आरेंज हो जाती है अगर आगर आपको पाली ribosome बनाना है तो आप ऐसे यहां पर बनाएंगे एक सर दिखिए यह यह मारने है यह मारने की प्राइम हमें सब 5 प्राइम टू 3 प्राइम होती है यह यह मारने जब DNA से बन किया आता है तो ribosome के छोटी यूनिट नीचे बड़ी यूनिट उपर फिर छोटी यूनिट उपर नीचे बड़ी यूनिट उपर छोटी यूनिट नीचे बड़ी यूनिट उपर इस तरह से छोटी बड़ी और छोटी बड़ी एक structure बनता है और इसे structure को हम लोग poly-ribosome कहते हैं पाली-ribosome कहते हैं यह देखे तो आपको pro-karyotic cell में यह structure हमेशा दिखाई पड़ेगा चाहे protein बननी हो और चाहे नबननी हो लेकिन अगर आप eukaryotic cell पे देखे अगर आपने eukaryotic cell इसे अपना दी यह eukaryotic cell का nucleus है यह देखे यह eukaryotic cell का nucleus है यह nuclear membrane है यहाँ पर इसका DNA पड़ा हुआ है यह देखे तो DNA से DNA से DNA से RNA जो बनता है transcription यह DNA से DNA replication यह nucleus में होता है eukaryotic cell के और इससे बनके जब RNA cytoplasm में आएगा RNA cytoplasm में आएगा जिसकी polarity 5'-3' है इस RNA का नाम YmRNA है तो इसमें भी ribosome की छोटी unit, बड़ी unit, छोटी unit, बड़ी unit, बड़ी unit बन जाएंगी यह तब तक बने रहेंगी जब तक इस cell में protein बनेगी और जैसे इस cell में protein बन जाएंगी तो यह सब के सब अपने आप digest हो जाएंगे मतलब poly ribosome इसमें तब बनेगा जब protein बन रही हो, बने यह लिखा है और prokaryotic cell में poly ribosome का formation permanent होता है इस तरह से ribosome, cell के अंदर protein का formation करता है तो अब आप लेटर देखें, mitocondia के बारे में देखें mitocondia जो है, अगर इसकी little meaning देखी जाया तिसकी little meaning है mitos टर्म से origin भी है, जिसको हम लोग thread कहते है यह देखें, और chondriyan माने होता है body chondriyan माने होता है body, यह देखें मतलब एक ऐसा structure जो thread जैसा दिखता है उसी इसमें mitocondria का अगर हम लोग इसकी discovery देखें, तो अगर हम लोग इसकी history देखें तो यह देखें, सबसे पहले लेखें, discovered by discovered by, इनका नाम kolikar है एक scientist है, इनका नाम kolikar है 1880 में, 1880 में, इसे खोजाई नोंने in associated muscles of insect associated muscles of insect में muscles of insect में, सबसे पहले kolikar ने इसे discover किया पहली बार दूसरी बात अगर आप देखें इसकी दूसरी बात अगर आप देखें तो एक scientist है, ultimate नाम हमका ultimate ने ultimate ने quind it, इसे नाम दिया bioplast bioplast अंदिया 6 साल बार 1886 में एक scientist है, kolikar यह kolikar जो है bioplast है एक scientist है, जिनका नाम है C. Vinda नाम है C. Vinda इस scientist है C. Vinda नाम हिनका called it C. Vinda called it mitochondria C. Vinda ने mitochondria कहा C. Vinda called it mitochondria and stand with color किया dye these को stand with crystal violet यह यह वो डाई है crystal violet जिससे mitochondria को cell के अंदर color करते है stain देते है color देते हैं जिससे mitochondria अपने आपको represent करता है तो हिस्टिस के बारे में इतनी है कि कोलीकर ने 1880 में मतलब 1880 में इसे जो है इस्टेटिन मसल साफिंसेक में खोचा अल्टमान ने से बायो प्लास्ट कहा C. Vinda ने से सबसे पहले mitochondria कहा और इसे crystal वाले डाई से dye से color किया किसी भी में आपको माले किसी ने पूचा कि कॉंड्रियों क्या होता है देखिए questions है उन questions को आफ हम लोग शाल्ब नहीं करेंगे तो हम गड़बर कर देंगे तो अगर कॉंड्रियों देखें तो कॉंड्रियों जो है वो है total amount of cell total amount of mitochondria in cell किसी विस्सल के अंदर mitochondria की total amount को total amount of mitochondria in a cell किसी विस्सल में total amount mitochondria की जितनी होगी उस total amount को वो लोग कॉंड्रियों कहते हैं याद कर लीजिए दूसरी बात कॉंड्रियों आपने याद कर लिया तीसरी बात माइटो प्लास्ट भी से कहते हैं तो माइटो प्लास्ट कर कहते हैं ये भी आप सीख जाए तो अच्छा होगा ये डबल से लागनेल है अगर आप ऐसे सीधे लिग लीजे equation type का कि माइटो कांड्रिया के माइटो कांड्रिया के अगर आप outer membrane को निकाल दे माइटो कांड्रिया के outer membrane को अगर आप निकाल देते है माइटो कांड्रिया के outer membrane को निकाल देते है तो जो बस्ता है उसे माइटो प्लास्ट कर tr tr एक बात और देख लीजे ये second largest cellargenail है लिखी रहे हैं तो लिखते रहे हैं second largest cellargenail है second largest silargnail है आपको ये धहां रखना है ये आप point लिख लीजे second largest silargnail है इसके पर इन और दी सारी comment है अगर आप यहां देखे second largest silargnail है अगर आपसे कोई पूछे कि chloroplast आप यह सुले ये इस chloroplast और mitochondria में बड़ा कौन है तो chloroplast और mitochondria में chloroplast बड़ा है mitochondria चोटा है मैं यह लिख देता हूँ ये बड़ा है ये बड़ा है size में और ये चोटा है ऐसा इसलिए है कि क्योंकि इसको electron microscope से देखा जा सकता है अगर आप इसे देखें तो इसे हम लोग electron microscope से देख सकते हैं electron microscope से इसे हम लोग देख सकते हैं electron microscope से देख सकते हैं इसलिए हम लोग इसे बड़ा से लार्गनल केते हैं ये बात इन CRT ने है लिखा हुआ है इसलिए हम इसको हिंदी में आपको explain कर रहा है chloroplast mitocondria में chloroplast पड़ा हुआ हुआ है mitochondria चोटा है क्योंकि chloroplast from mitocondria उसके जो है हम लोग electron microscope से देख सकते हैं और देखिए इससे हम लोग semi-autonomous syl-argonel कहते हैं semi-autonomous syl-argonel कहते हैं semi-autonomous syl-argonel कहते हैं आप से कोई पूछे ऐसा क्यों है तो अगर आप से कोई ये पूछता कि ऐसा क्यों है तो आप लिखिए गिए ऐसा इसलिए है क्योंकि it has own genomic system इसका अपना खुद का genomic system है it has own genomic system इसका अपना खुद का dna, rna dna है इसलिए इसलिए हम लोग semi-autonomous syl-argonel कहते हैं एक और बात लिखिए biggest syl-argonel है आप सो रहे हैं और आपका heart काम कर रहा है heart भी जो ATP का production हो रहा है कोन कर रहा है ये देखिए biggest syl-argonel है इसी कारण जिया क्या हो जाए जिया धाड़क धाड़क जाए ये जो जिया धाड़क जा रहा है ये जो जिया धाड़क रहा है मुझी आप क्यों धड़क रहा है क्योंकि यह माइटो कांडिया उसको धड़का रहा है मलग माइटो कांडिया काम करना बन किया पजीवन समाफ्त हो गया सब मौम आया है सब क्या है मौम आया है सब गतम हो जाएगा तो यह बिलियस्ट इसल आर्ग मेल है और भी नाम तेते हैं लिखलो ना आड़ ATP of ATP meal कहते हैं या इसे Siller furnace कहते हैं Siller furnace कहते हैं यह देखिए खुप सारे नाम है जितना मन करें आप लिख लें Siller furnace कहते हैं या इसे हम लोग एक नामे ओर लिख लें आप साइट आफ Siller respiration जो सेल में रिश्पारेशन हो रहा है चो, ATP बन रही है उसका फार्विशन कौन करता है、 उसका फार्विशन राइवस़्ू करते है ये सारी की बैसिक बाते हैं चो आपको आनी चाहिए बिना इसकाल आपकल्दि नहीं है तो आपको ये सारी बाते हैं चाहिए सेमी आटो नामस सेलार नेल है, बीजेस सेलार नेल है, पावर हाउस आपसल कहते हैं, एटेपी मिल कहते हैं, साइट आपसलोर रिस्प्रेशन है